Hello friends, Sangeeta's home tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही मज़ेदार रेसिपी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। यानी कि आपने जो रेस्टोरेंट में तो palak paneer बहुत खाया होगा, लेकिन आज हम ये palak paneer से भी बेहद स्वादिष्ट सब्जी बनाएंगे हम बिना पनीर के। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो हम बिना पनीर के ये palak paneer बनाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए मैंने पालक ले लिया है, पालक को अच्छे से साफ़ कर लिया है और अब हम इनको धोएंगे, यानी कि पालक को अच्छे से धो लेंगे और धो के ही हम इसे काटेंगे। तो अब इसे रफली काटना है, यानी कि मोटा मोटा कट कर लेना है, बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस तरह से आप मोटा मोटा पालक को काट लीजिए। तो ये देखिए पालक हमारा कट गया है। तो अब हम पालक को थोड़ा सा बॉईल करेंगे। तो पालक बॉईल करने के लिए ये देखिए मैंने पानी रख दिया है गर्म होने के लिए और पानी गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पालक और पालक को ज़्यादा नहीं उबालेंगे, बहुत ही कम उबालेंगे, यानी कि एक से दो मिनट तक इसे उबालेंगे। तो तब तक जब तक हमारा पालक उबल रहा है तब तक हम मसाला रेडी करेंगे। तो मसाले के लिए एक मिक्सी का जार लिया है। मिक्सी के जार में हम ये मसाले डालेंगे। तो ये देखिए तीन मैंने हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको साफ़ कर लिया है और दस से बारह लहसुन की कलियाँ, हरा धनिया और कड़ी पत्ता। तो इन सब सारी चीज़ों को मिक्सी के जार में डाल देते हैं। तो अब कुछ और मसाले भी डालेंगे, जैसे कि पंद्रह से बीस काली मिर्च, दो छोटी इलायची, आधा चम्मच जीरा और बहुत थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को पीस लेंगे, यानी कि फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मसाला पिस गया है, ये देखिए। तो इसको हम कटोरी में निकाल लेते हैं और साथ ही हम पालक की ये सॉरी टमाटर की प्यूरी भी बना ली है, एक टमाटर को भी पीस लिया है। तो ये मसाला और टमाटर की प्यूरी रेडी है और इधर हमारा पालक भी रेडी हो गया है। लगभग दो मिनट मैंने बॉईल किया है और ये देखिए बिल्कुल कलर चेंज नहीं हुआ है, एकदम ग्रीन कलर दिख रहा है। तो इस, अब हम इसे अच्छे से ठंडा करेंगे। ठंडा करके उसी मिक्सी जार में हम इसे पीस लेंगे, यानी कि इसका भी पेस्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए पालक की प्यूरी भी हमारी तैयार हो गई है। तो चलिए अभी सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, उसमें तीन बड़े चम्मच ऑयल के डाले हैं और ये देखिए मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया है, उसको बड़े साइज़ में ही काटा है। तो पहले आलू को हम फ्राई करेंगे।
तो गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है आलू को फ्राई करते टाइम। और अब इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे ताकि वो आलू के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। और आलू को हम थोड़ा सा गोल्डन करेंगे, हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन होना शुरू हो गया है आलू। तो अब हम आलू को निकाल देते हैं। आलू को निकाल लिया है और थोड़ा सा तेल कम कर दिया है। तीन चम्मच थी तो हमने दो चम्मच रख लिया है, एक चम्मच निकाल दिया है। उसमें जीरा डाला है, तेज़पत्ता डाला है, एक छोटी टुकड़ा दालचीनी का और एक चुटकी हींग और एक बारीक कटा हुआ प्याज। तो पहले हमने ज़्यादा ऑयल डाला था तो उसको एक चम्मच को हमने निकाल दिया है, दो चम्मच रख लिया है। और प्याज को अच्छे से पकाना है, लगभग एक से डेढ़ मिनट प्याज को अच्छे से पकाना है। तो ये देखिए प्याज पक गए हैं, हल्के ब्राउन हो गए हैं। तो अब हम डालेंगे जो हमने मसाला पीस के तैयार किया था वो डालेंगे। और मसाले को अच्छे से मिक्स करके लगभग डेढ़ से दो मिनट मसाले को अच्छे से पकने देंगे। तो ये देखिए मसाला पक गया है, हल्का हल्का ऑयल छोड़ने लगा है। तो अब हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो एक चौथाई चम्मच डाला है हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाला है लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डाला है धनिया पाउडर और टेस्ट के अनुसार नमक। और अच्छे से मिक्स करके मसाले को अच्छे से पकाएँगे। तो जब सब्जी में मसाला अच्छे से पका हुआ रहेगा तो सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ध्यान रखें मसाले को अच्छे से पकाना है। तो ये देखिए मसाला अच्छे से पक गया है, यानी कि ऑयल ऊपर आ जाए, इसका मतलब है कि मसाला पक गया है। तो हमने जो एक टमाटर की प्यूरी बनाई थी वो डाल देंगे। अगर आपको टमाटर काटा हुआ पसंद आता है तो आप काटा हुआ टमाटर भी डाल सकते हैं। और टमाटर की प्यूरी डालने के बाद भी इसे एक से डेढ़ मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से पक गया है, यानी कि मसाले ने पूरा तेल छोड़ दिया है, ऊपर तेल आ गया है। तो अब हम जो पालक की प्यूरी बनाए थे वो डाल देते हैं। तो देखिए पालक की प्यूरी का, पालक का कलर देखिए कितना ग्रीन है, बिल्कुल भी काला नहीं हुआ है। तो हल्का सा आप पालक को बॉईल करेंगे तो कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा।
तो थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, उसी जार को थोड़ा सा धो लेते हैं ताकि जो प्यूरी लगी हुई थी वो भी काम में आ जाए। तो उसको धो के थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और अब हम इसे पकने देंगे। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हमने प्यूरी को पका लिया है और अब जो आलू हमने फ्राई किया था वो डाल देंगे। और अगर आपको आलू बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप दो आलू भी ले सकते हैं। और ये देखिए आलू को अच्छे से मिक्स करके दो मिनट और पकाएंगे इसको, ताकि ये जो पालक वाली ग्रेवी है वो भी आलू में अच्छे से चली जाए, यानी कि आलू भी ग्रेवी को अच्छे से पी ले। तो ये देखिए दो मिनट ऐसे ही रखेंगे लो फ्लेम पे, गैस का आंच धीमा कर दीजिए, धीमे आंच पे इसे दो मिनट रखेंगे। और ये हमारी बहुत ही स्वादिष्ट palak paneer जैसे दिखने वाली बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी आलू पनीर aloo palak की सब्जी ये बनके तैयार हुई है। तो ये देखिए लग रही है ना बिल्कुल palak paneer के जैसी, और इसका test palak paneer से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो ये देखिए, चलिए सर्व कर देते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी दिख रही है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये लीजिए हमारी dhaba style aloo palak तैयार हो गया है। तो ये सब्जी खाने के बाद आप palak paneer भूल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।